हेलो प्यारे बच्चों, मेरे यूटूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम करेंगे कक्ष्या दस्वी गणित की प्रशनावली आठ दसमलव एक की प्रसंद संख्या 6 से प्रसंद संख्या 1 से 5 तक हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं वीडियो को आथ तक देखना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कोमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना प्रसंद संख्या 6 से शुरू करते हैं यदि कौन A और कौन B नून कौन हैं, जहाँ पर कोस A ब्राबर है कोस B तो दिखाएए कि कौन A ब्राबर होगा, B तो बच्चों यहाँ पर हमें A और B नून कौन दिये हुए हैं नून कौन वे होते हैं, जिन कौनों का मान 90 डिगरी से छोटा हो उसे हम कहेंगे नून कौन तो यहाँ पर हमें एक सम कौन तरिबुज बना लेते हैं C के उपर इसको सम कौन लिया है इसको मैं A और B पर सम कौन क्यों नहीं ले सकता क्योंकि बच्चों A और B कौन है, वो नून कौन है अगर आप इसको A मानेंगे तो कौन A कितने का हो जाएगा, नून कौन जबकि A क्या है, नून कौन इसको अगर आप B लेंगे तो B कितने का हो जाएगा नबर डिगरी का जबकि B क्या दिया हुआ है नून कौन तो आप इसको A और B ने ले सकते C लेंगे इसको हाँ यहाँ पर आप A ले सकते हैं B भी ले सकते हैं यहाँ पर आप B और A कोई भी ले सकते हैं तो यहाँ पर आप A, B लें या A, B लें लेकिन यहाँ पर सिर्फ कौन C यह आएगा क्योंकि A और B नून कौन हैं समकौनें नहीं हो सकते दिया है यह में दिया हुआ है सिद्ध क्या करना हमें इसको भी लिखे लेते हैं एक बार तो बच्चों इस तरी बुझ के अंदर देखिए सबसे पहले हम कोस A निकाड़ेंगे आपको उस उत्तर तो याद होगा मैंने पीछे परसंद संख्या एक से पांस में बता था आपको अच्छे समझा था कि इसके अंदर ट्रीक होती है इसको यूज़ करते हैं अले ये लाल बटे के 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 ककका लाल बटे ककका ये जो होता है पहला ये जो पहला है अल बटे के ये होता साइन के लिए लंब बटे करण दूसरा ए अधार बटे करण कोस के लिए तीसरा लंब बटे अधार यह होता है टेंजेंट के लिए तो यहाँ पर हम कोस A का मान निकालेंगे कोस A तिरे भूज A, B, C से कोस A वराब किसके होगा जेखो भी यहाँ पर जब हम निकाल रहे हैं कोस A तो इस कोन को लेंगे हम A वालाई को और मैंने बताया था बच्चो जो कोन आप लेते हैं जिस कोन के भी आप यह जिते हैं भी तर्कौनमी के नुपात निकालते हैं तो उसके सामने वारी बुजा क्या हो जाएगी लंब यहाँ पर आप निकालना है कोस A तो A के सामने जो बुजा है B, C वो हमारा हो जाएगा लंब और यह हमारा A, B, A, C कहलाएगा आधार तो यहाँ पर कोस A बराबर होता है आधार बटे कर्ण तो हमारा आधार हो जाएगा A, C बटे कर्ण कर्ण होता सबसे बड़ी बुजा या 90 के सामने वाली बुजा इसकी बिल्कुल आसान पहचान है कर्ण सबसे बड़ी बुजा कहलाएगी या जो 90 के सामने होगे बुजा कहलाएगी कर्ण तो लंब बटे सुरी अधार बटे कर्ण अधार है AC कर्ण है AB नमबर एक इसी प्रकार निकालेंगे कोस B अब बच्चों आप निकाल रहे हो कोस B तो अब यहां पर आपने B कोन को देखना है अब कोन B की जो सामने की बुजा होगी वो कहलाएगी लंब यहां पर अब AC लंब बन जाएगा क्यों? क्योंकि आप कोस निकाल रहे हो B के साथ क्योंकि यहां पर आपे कोस B का माल निकार रहे हो तो मैं कौन लेना B को अब कौन B के सामने की भुजा A C है वो कहलाएगी लंब और यह हो जाएगा हमारा आधार और A B होगा करन तो यहां पर कोस होता हमारा आधार बटे करन अब कोस B के लिए अधार हो जाएगा B C तो यहाँ पर इसको मालना समीकर नमबर है 2 अब समीकर एक वे दो से हमें दिया हुआ है क्या कोस A बराबर कोस B तो हम कोस A और कोस B के मान को बराबर रख देंगे A C बटा A B बराबर कोस B का मान है B C बटा A B क्यों क्योंकि हमारे कोस A और कोस B क्या है बराबर दी हुए हमें यह यह हमें दिया हुआ है यहां से A B से A B कट जाएगा A C बराबर होगा B C अब बचो देखो इस तिर बुज के अंदर तिर बुज A B C में हमने यह दिखा दिया कि A C बराबर हो गया B C अब बचो A C और यह B C बराबर है तो आपने पीछे पढ़्या भी था एक तिर बुज में अगर दो बुजा बराबर हैं तो बराबर बुज आओं के सम्मुख कोन भी क्या होते हैं बराबर तो A C का सम्मुख कोन हो जाएगा B और BC का सम्मुह कौन हो जाएगा ऐ क्या आप लिखेंगे अपर क्या लिखेंगे समान बोजाओं के सम्मुह कौन बराबर होते हैं यह लिख देंगे यहाँ पर तो यही हमरे बुद करना था हमेशी देख करना था कि कौन A बराबर कौन B परसंद संख्या 7 को पढ़ते हैं यदि कोट थीटा बराबर है 7 बटे 8 तो नमब एक एक जमा साइन थीटा गुना एक गटा साइन थीटा बटे एक जमा कोज थीटा गुना एक माइनस कोज थीटा नमब दो कोट स्केर थीटा का माने निकालिए यहाँ पर हमने एक त्रिबूज बना लिए समकोन त्रिबूज A, B, C इसके अंदर हमें एक ठीटा मान लेते हैं इसकोन को हमने ठीटा मान लिया आप A को भी ठीटा मान सकते हैं C को भी मान सकते हैं हमने C को मान लिया कि हमारा जो कोन ये ठीटा है अब हमें दिया हुआ है कि कोट थीटा बराबर है साथ बटे आठ बचुश में क्या करना आपने सबसे पहले तो आपके एदान रखना है कि L.A.L. बटे K.K.E. स्ट्रिक को आपने हमेशे अपने दिमाग में रखना है तब ही आप सवाल कर पाएंगे तो यहां पर सबसे पहले देखो कोट थीटा हमें दिया हुआ है हमें क्या दिया है कि कोट थीटा बराबर साथ बटे आठ अब इस तिर्बुझ के अंदर कोट थीटा किसके बराबर होगा बचो कोट थीटा बराबर होता है टेंजन्ट का उल्टा टेंजिन्ट होता है लंब बटे आधार लंब बटे आधार तो कोट होजेगा इसका उल्टा आधार बटे लंब तो यहां मैं लिख देता हूँ आप किस विदा के लिए तो मैं यहां पर लिख देता हूँ थोड़ा आपको ईजी हो जाएगा कन्फ्यूज नहीं होंगे आप कोट ठीटा बराबर होगा आधार बटे लम अधार बटे लम अब यहां पर देखिए ठीटा मारा ये है ठीटा के सामने की बुजा क्या हो जाएगी लम और ये बुजा क्या हो जाएगी अधार तो अधार क्या हो जाएगा अधार हो जाएगा BC और लंब हो जाएगा AB ठीटा के सामने वाड़ा अब दिया होगा कि कोड़ ठीटा ब्राबर है 7 बटे 8 इसका मतलब यह हो जाएगा कोड़ ठीटा मारा है BC बटे AB यानि BC बटा AB को मिलिक सकते हैं 7 बटे 8 क्योंकि कोड़ ठीटा ब्राबर है 7 बटे 8 और कोड़ ठीटा ब्रा यहां से बच्चों हम लिख सकते हैं कि BC बराबर 7X, AB बराबर 8X देखो यहां पर हमें अनुपात दे रख्या है, BC का और AB का जो अनुपात है वो 7 बटे 8 BC को मान लेंगे 7X, यहां पर X कोई भी एक 480 है, आप X लो, Y लो जड़ी कुछ भी ले सकते हैं तो हमने X ले लिया कि BC बराबर है 7X और AB बराबर है 8X, जहां पर भी अनुपात होता है, वहां पर हम किसी चर्शे गुणा कर देते हैं या अपने पिछी भी छोटी क्लास में पढ़ा होगा अब हमें इस तिर्बुझ के अंदर देखो, BC का पता चले गया 7X है, AB का मालूम पढ़ गया 8X है, अब हमें AC निकालना पढ़ेगा, इसके अंदर में AC निकाल लेते हैं क्या निकालेंगे? AC AC अब देखो, पाइथागोरस पर में से, समकोन तिर्बुझ के अंदर हम पाइथागोरस पर में लगा सकते हैं, पाइथागोरस पर में क्या कहती है? कि कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग तो यहाँ पर हमारा कर्ण है AC, AC का वर्ग बराबर आधार हमारा है BC, BC का वर्ग जमा लंब है हमारा AB, इसका वर्ग, हल करेंगे इसको आगे BC हमारा है 7X, 7X का स्केर, जमा AB है 8X, 8X का वर्ग हो जाएगा तो AC का वर्ग बराबर होगा, 7X का स्केर, 7 का वर्ग उनेंचास, X का वर्ग X की 2 8X का वर्ग, 8 का वर्ग 64, X का वर्ग X की 2, यह आएगा उनेंचास और 64 यह हमारे पास बन जाएगा 113, X की 2, यह आएगा यहां से हमारे पास AC कितना हो जाएगा, दोनों तरफ क्या कर देंगे, वर्ग मूल इधर वर्ग मूल करेंगे, वर्ग मूल से वर्ग कट जाता है, AC बचेगा इधर वर्ग मूल करेंगे, हम इसका वर्ग मूल करेंगे, तो वर्ग मूल के अंदर आएगा 113 है और जो साथ में x स्केर है उसका वरग मूल करने पर वरग है वो हट जाएगा तो यह नी एकस एकसो तेरे एकस की दो का वरग मूल करने पर वरग मूल 113 एकस बचेगा मारे पास तीछ प्रकार हम क्या मालूम करना था यह मान में निकानना है तो इसको लेके चलेंगे, मान रखेंगे देखो पहले तो उपर इसको अल कर लेते हैं A जमा B और A घटाबी का सुत्र लगाएंगे A जमा B गुणा A घटाबी यह बराबर होता है A का वर्ग घटा B का वर्ग उपर लगाएंगे A जमा B, A घटाबी A स्केर यहनि वन का स्केर वर्ग घटा B स्केर, B स्केर हमारे पास है साइन थिटा इसका स्केर हो जाएगा B हमारे पास है साइन थिटा बटे, निच्चे भी बह लगेगा A जमा B, A घटाबी ए का वर्ग यानि वन का वर्ग घटा बी का वर्ग भी हमारे पास है कोश ठीटा इसका वर्ग यह हो जाएगा इसको अलकरेंगा आगे अब इसके अंदर बच्चों मान रखेंगे एक घटा साइन ठीटा का मान देखो क्या होगा साइन थीटा कमान क्या होगा देखो साइन थीटा मारे पास होता है साइन थीटा किसके ब्राबर होता है यह दखना अपने लाल बटे कका साइन थीटा ब्राबर होगा लंब बटे कर्ण लंब बटे कर्ण अब यहाँ परिस्तिर बुज में देखो लंब हमारे पास क्या है AB बटे कर्ण क्या है AC इसका वरग कर देंगे मैंसे बटे एक घटा कोस्थिटा का वरग कोस्थिटा क्या होता है कोस्थिटा बराबर होता है अधार बटे कर्ण अधार है यहाँ पर BC और कर्ण है यहाँ पर AC इसका भी क्या हो जाएगा वर्ग बराबर एक घटा A B का मान कितना है? 8 X 8 X का वर्ग बटे 8 X बटे A C है तो बटे करेंगे इसके हम बटे होगा A C A C यानि की वर्ग मूल 113 X का वर्ग फिर यहां बटे करेंगे हम यह एक घटा B C B C हमारे पास है 7 X बटे A C A C हमारे पास है वर्ग मूल 113 X और इस सारे का वर्ग हमने सिरफ A B B C और A C के उपड़ से यहां पर मान रख्या और कुछ नहीं किया उपड़े हमने मान नहीं रख्या है आगे हल करते हैं इसको एक घटा उपर देखो 8 X का वर्ग हो जाएगा 64 X का वर्ग बटे वर्ग मूल 113 X का वर्ग वर्ग मूल का वर्ग करेंगा वर्ग मूल 8 जाएगा 113 X का वर्ग यह आएगा उपर निच्चे के आएगा देखो एक घटा 7 X का वर्ग 49 X का वर्ग बटे वरग मूल 113 X वरग मूल 113 X का वरग वरग मूल का वरग करने से वरग मूल अट जाएगा 113 X का वरग यह होगा उपर निचे यह कट जाएगा X का वरग से X का वरग यहां आएगा मारे पास 1 गाटा 64 बटे 113 निचे आएगा 1 गाटा 49 बटे 113 उपर लगुतम लेंगे 113, 113 घटा 64, हमने सिर्फ लगुतम लिया और कुछ नहीं किया, नीचे भी 113 लगुतम आएगा, 113 घटा 99, बराबर, अब 113 में से गए 64, हमारे पास बचेगा ये 99, बटे 113, नीचे फिर 113 में से गए 99, ये हमारे पास बचेगा 64, बटे 113, अब दुन्नों के नीचे 113 है, दुन्नों ये कट जाएंगे, ये हमारे पास आजएगा 99, बटे 64, ये हमारा आंसर होगा इस पहले पार्ट का, दूसरा बाग करते हैं, कोट स्केर ठीटा, इसका मान निकालना है, बच्चों हमें दे रख्या है, कोट ठीटा का मान, अब कोट स्केर ठीटा का मम ले सकते हैं, कोट ठीटा सारे का वरग, ऐसे लिख सकते हैं इसको, जुन्नों में कोई फ्राक नहीं है, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, अब कोट छीटा का मान हमें दिया हुआ है इसी परसण में कि कोट छीटा चाट बटे आठ उसका मान रख देंगे हम साट बटे आठ उसका वरग जहाँ पर कोट छीटा था वहाँ पर उसका मनें मान रख दिया साथ का वरग हो जायेगा врем contenous 8 का वरग trif 54 तो उने चास बटे चोस सटे ये इसका अंसर हो जाएगा